बिटा मम्मी का है? अंदर है अच्छ हाई ये क्या वनी हुई है? सुभई ये तो बोला था तेरको वैने की पूजा है हमें जल्दी चल ला है और देख मेरेको इतना टाइम लगता है तियार होने में जब कि मैं अप टाइम पी तियार हो के आगई चल जल्दी त्यार हो जाँ मैं भी तो देखू तेरा वट रो अरे साइड तो हो जाँ अनमारी में ऐसे लग रहा है जैसे घुसी जाएगी क्या कुछ नया सर्प्राइज खरीदा है क्या नई यार कुछ भी सर्प्राइज नहीं है कोई कपड़े की नहीं मिल रहे हैं खरीदा हो और मैं भी तेख लूँगी कौन से घिज जाएगा तेरा थैंक गॉड एक ड्रेस तो मिल गई बस अब मैं फटा फट से त्यार हो जाती हूँ मस्ते मैं हूँ अनुकमा और आज की वीडियो में शेयर करने वाली हूँ कुछ ऐसे रीजन्स जिसकी वैसे हमारा जो वाड्रोब होता है कपड़ों से भरा होता है फिर भी हमें कपड़े नहीं मिलते खैर यह तो ऐसी चीज है कि अगर आपके पास कितने भी कपड़े हो तो आपको कभी भी कपड़े नहीं मिलेंगे पूरी में जितनी भी लेडीज एंग और वहत चोट तो आपके वर्डूब में आपको कपड़े मिल जाएंगे नमबर वन, you have more than 10 years old clothes in your wardrobe, most of them doesn't fit you but you still keep them हम लोगों में सब्सक्राइब लोगों के पास यह होता है ना कि पता नी 10 साल तो मैं बहुत कमी बता रही उससे भी पुराने पुराने कपड़े होते हैं और हम रखे रहते हैं कि शायद आ जाएंगे तो इससे बेटर है कि उन कपड़ों को निकाल दीजे ताकि जो कपड़े आपके फिट अभी आते हैं उनके लिए जगए बने Karma 2 2. You don't organize your cupboard कई पर ऐसा होता है कि जो हम organize नहीं करके रखते हैं अपने कबड़को सही से इसले से हमें कपड़े नहीं मिलते हम नहीं लाते जाते हैं और वह भी रखते हैं वह भी हमें नहीं मिलते पर ऐसा हो नहीं पाता हम अपना वो साइज जो हम चाहते हैं वो हम करनी पाते हैं या उतने पतले हो नहीं पाते हैं तो वो क्लोथ हमारे वेस्ट रहते हैं नमबर फोर यू वाइ सिंगल बॉटम इट में बी एबनिक और वेस्टन वियर विट मोर दन टेन टॉप्स और कुर्ता यहां तो मैंने एक बॉटम के साथ तीन कुर्ता दिखाया हैं जबकि लोग एक बॉटम के साथ दस कुर्ते भी ले लेते हैं नमबर फाइव यू डोंट प्री प्लान वाट टो वियर नेक्स टे और यह बहुत बड़ा रीजन होता है कि हमें कपड़े नहीं मिलते क्योंकि हम पहले से डिसाइड नहीं करते हैं कि हमें क्या पहनना है और सुबह हम लेट उटते हैं या किसी भी रीजन से अगर लेट हो गाएंगे नमबर सिक्स यू डोंट बाइ कम्प्लीट आउटफेट और सेट्स बड़ यू बाइव यू बाइव डिफरेंट टाइप अफ लूट्स और यह भी एक रीजन होता है कि हम अलग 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 है कि बस कपड़े खरीद लेते हैं कभी कुर्टा पसंद आगया वो खरीद लिया कभी बॉटम पसंद आगया कभी दुपटा पसंद आगया लेगिन हम यह नहीं सोचते कि हम कंप्लीट सेट कैसे बनाएंगे जिसकी वैसे जब हमें कपड़े पहनने होते हैं ढूनना होता है कुछ नहीं मिलता तो जैसे मैंने इसको कंप्लीट सेट बनाया है यह दुपटा अलग से लिया है रिजन नमबर सेवन यू शॉप वेन इन स्ट्रेस यह बहुत सारे लोगे साथ होता है पहले जब हम आफलाइन शॉपिंग करते थे हम मौल चले जाते थे जब टेंशन में होते थे या कभी लडाई होती थी या कभी हमें लगता था कि मैं करेंगे क्या नमबर एट यू फालो फास फैशन अन आफ्टर फ्यू मन्स यूर क्लोथ गेट आउट डेटेड जो लोग फास फैशन फालो करते हैं उनके साथ यह प्रॉब्लम बहुत होती है कि हर कुछ दिनों के बाद उनको लगता है कि मेर बास कपड़ ही नहीं अब मैं यह प्रॉब्लम बहुत है कि हम जैसे कोई शॉपिंग जा रहा है तो किसी ने बोला तो चलो हम चल पड़ते हैं और हमें बिल्कुल आइडिया नहीं खरीदना चाहिए नहीं खरीदना चाहिए हम कुछ भी खरीद के ले आते हैं और उसके बाद हम उसका बिल्कुल यूज ले आते हैं I hope यह वीडियो आपके लिए helpful होगी और आपको किस वाज़े से अपने कबड में कपड़े नहीं मिलते हैं प्लीज जरूर बताइएगा मिलते हूं आपसे नई वीडियो में तब तक के लिए बाए बाए